रूसी संसद में हाली में पास हुए एक बिल के मुताबिक रूस के राष्टपती पुतिन और उनके परिवार पर अजीवन कोई मुकदमा नहीं हो सकेगा ये विद्यक उन्साविधानिक संशोधन का एक हिस्सा है जिने जुलाई में एक जन्मन संग्रह में सहमती दी गई थी पुतिन के समर्थ तक रूस के दोनों सदनों में बहुमत रखते हैं बतौर राश्टपती पुतिन का कारेकाल साल 2024 में पूरा हो जाएगा लेकिन किये गए संशोधन के मुताबिक वो 2024 के बाद भी दो कारेकाल यानी 12 साल तक बतौर राश्टपती अपने पद पर बने रहेंगे इस बचाव विद्यक के आने के साथ ही पुतिन के राजनेतिक भविश्य को लेकर दोबारा चर्चा शुरू हो गई है साल 2000 से पुतिन रूस की सत्ता के शीर्ष पर है और इस दोरा उन्होंने भरपूर शक्ती का परियोग किया है पुतिन के आलोचक एलेक्सी नवेलीन ने इस विद्यक के आने के बाद ट्वीट किया पुतिन को अभी बचाव विद्यक की क्या जरूरत है इसके बाद नवेलीन ने एक सवाल करते हुए ट्वीट किया क्या तना शाहत जब मन चाहे तब पर जोड़ सकते हैं दुमा में इस विद्यक को तीन बार लाया जाना है मगलवार को पहली बार इसे पारित कर दिया गया सदन में पुतिन की समर्थन पार्टी उनाइटेड रोशिया पार्टी का बहुमत है हाला की वंपती सांसुदों के 37 वोट इस विद्यक के खिलाफ बढ़े हैं इसके अलावा डुमा में इस विद्यक के दो बार और पढ़ा जाएगा इसके बाद ये विद्यक फेडरेशन कांसलिंग यानी उच्छ सदन में जाएगा इस विद्यक पर आकरी मुहर खुदराश्ट पती पुतिन लगाएंगे